Hey guys, welcome back to the channel Super Ideas Super Ideas में आप सभी लोग का एक बार फिर से स्वागत है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आखिर करवा चोथ क्यों मनाया जाता है कौन है करवा माता, कैसे करवा चोथ का नाम पड़ा आज की इस वीडियो में सभी बातों पर हम नजर डालेंगे इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नहीं हैं अभी तक आप लोग और इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब करें साथी बेल आइकन को प्रेस कर लीजे ताकि जैसे वीडियो प्लोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सकें तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को बारतिय महिलाओं के लिए करवा जोत सबसे महतोपून तहिवार यह वरत अखंड सो बागय की प्राप्ती पती की लंबे उमर की कामना के लिए किया जाता है द्वापर यूग से लेकर कल यूग तक यह पर उतनी ही आस्ता और विस्वास से किया जाता है जैसा द्वापर यूग में किया जाता था आज सुहागिन मैलाई, सरवार्त, सिध्धी योग और शिव योग में इस वर्थ को करेंगी लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि करवा चोत के दिन जिसकी पूजा की जाती है वो करवा माता कौन है, किस तरीके से उनके नाम पर करवा चोत की शुरुआत हुई तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताती हूँ इसके पीछे की कुछ धार्मिक कथाओ के बारे में पोरानिक कथा के अनुसार प्राचीन समय में एक करवा नाम की पती वर्था इस तरी थी उनका पती काफी उमर दरास था, एक दिन बेन नदी में सनान करने गया तो नहाते समय एक मगरमच ने उसका पैर पकड़ लिया और निगलने के लिए खीचने लगा, उसने चिला कर अपनी पतनी करवा को बुलाया और साहिता के लिए कहने लगा, करवा बहुत पती वर्था थी जिससे उसकी सतीत्व में काफी बल था करवा नदी के तरपर अपने पती के पास पहुँचकर सूती सारी से धागा निकालकर अपने तपोवल के माद्दम से उस मगरमच को अपने तपोवल के माद्दम से उसने बांध दिया सूत के धागे से बांध कर करवा मगरमच को लेकर यम्राज के पांस पहुची यम्राज ने करवा से पूचा कि हे देवी आप यह क्या कर रही है और आप क्या चाहती है करवा ने यम्राज से कहा कि इस मगर ने मेरे पती के पैर को पकड़ लिया था इसलिए आप अपनी शक्ति से इसे मर्तिय दन दे और इसको नरक में नहीं जाए यम्राज ने करवा से कहा कि अभी इस मगर की आयू शेष है इसलिए वह समय से पहले मगर को मिर्थु नहीं दे सकते इस पर करवा ने कहा कि अगर आप मगर को मार कर मेरे पती को चिरायू का बर्दा नहीं देंगी तुम अपने तपोबल के माद्दम से आपको ही नस्ट कर तब उन्होंने मगर को यमलोक भेज़ दिया और उसके पती को चिरायू का आश्रवा दे दिया साथ ही चितरगुप ने करवा को आश्रवा दिया कि तुम्हारा जेवन सुक्स मर्दी से भरपूर होगा चितरगुप ने कहा जिस तरह तुमने अपने तपोबल से अपने पत करवा और चोथ मिलने से इसका नाम करवा चोथ पढ़ गया इस तरह मा करवा पहली महिला है जिन्होंने सुहाग की रक्षा के लिए ने केवल वरत किया बलकि करवा चोथ की शुरुआत भी की यहीं से करवा से नाम पढ़ा करवा चोथ तो करवा चोथ के वरत को करने के बा पर रक्षा करें साथ ही अमराज और चित्रगुट से विंती करें कि वहें अपना वरत निभाते हुए हमारे वरत को स्विकार करें और हमारे सोबगे की रक्षा करें इसके बाद बगवान श्री कृष्ण के कहने पर द्रोपती ने भी इस वरत को किया था जिसका उलेक वहरा पुरान में भी मिलता है तो दोस्तों ये थी आप लोगों के लिए कहाने कैसी लगी आपको knowledge तो वीडियो को like और share करना न भूलें साथ ही अगर अभी तक भी आप लोगों ने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करें और bell icon को press कर लीजे ताकि जैसी वीडियो upload होती है उ मुझे social media पर follow कर सकते हैं link description box में है